हेलो एवरीवन, आज है 30 सितंबर और आज के इस वीडियो में हम 30 सितंबर से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। कल की क्लास में हमने देखा था कि अभी हाल ही में फ्रांस ने इसकी जो दसॉल्ट एविएशन कंपनी है ये भारत में अपनी पहली सहायक कंपनी खोलने जा रही है। इस साल का आईफा ये होस्ट किया है यूएई ने, नेक्स्ट ईयर होस्ट करेगा जयपुर। वर्ल्ड टूरिज्म डे 27 सितंबर को मनाया गया है, जिसकी थीम थी टूरिज्म एंड पीस। अभी हाल ही में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स रिलीज किया गया, भारत को 39 प्लेस पर रखा गया, टॉप पर Switzerland. Indian chemical council life time achievement award से दीपक सी मेहता को सम्मानित किया गया है। अभी हाल ही में इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के दोबारा से अध्यक्ष तैयब इकराम बने हैं। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अमेरिका के न्यूयॉर्क में समिट ऑफ द फ्यूचर को संबोधित किया। बांग्लादेश के जो क्रिकेटर हैं शाकिब अल हसन, इन्होंने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा करी है। टाटा स्टील ये ओडिशा में भारत की सबसे बड़ी ब्लास्ट फर्नेस की शुरुआत किया है। और अभी हाल ही में केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने फैशन वेब पोर्टल परिधि 2425 लॉन्च किया है। Justice M S Ramchandra Rao Jharkhand high court के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। और मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने रिसेंटली पर्यटन मित्र और पर्यटन दीदी पहल की शुरुआत करी है। तो ये सभी क्वेश्चंस हमने सैटरडे की क्लास में देखे थे, हालांकि कल संडे था जहां हमने वीकली रिवीजन किया था। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल। सवाल है, हाल ही में किस राज्य का जो एंड्रो गांव है इसे 2024 का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव यानी कि बेस्ट टूरिस्ट विलेज चुना गया है? तो ये है मणिपुर का गांव, नाम है एंड्रो। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये जो एंड्रो गांव है इसे सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव प्रतियोगिता 2024 के एडिशन में विरासत कैटेगरी में सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का अवार्ड मिला है। ये जो गांव है अपनी अनूठी सांस्कृतिक विरासत और पारंपरिक प्रथाओं के लिए प्रसिद्ध है। गांव में एक मंदिर है जो क्षेत्र के समृद्ध सांस्कृतिक और ऐतिहासिक विरासत को दर्शाता है। गांव की सांस्कृतिक विरासत में सदियों पुरानी अग्नि पूजा शामिल है जो दुनिया के विभिन्न हिस्सों से टूरिस्टों को अट्रैक्ट करती है। बात की जाए मणिपुर की, राजधानी इम्फाल, मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह, राज्यपाल हो जाएंगे लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जो कि यहाँ का एडिशनल चार्ज संभाल रहे हैं, क्योंकि वैसे यदि देखा जाए लक्ष्मण प्रसाद आचार्य असम के राज्यपाल हैं। ठीक है, करंट से यदि आप रिलेट करेंगे तो बांग्लादेश हिंसा के कारण इसी मणिपुर में अभी हाल ही में नाइट कर्फ्यू लगाया गया। स्कूल ऑन व्हील्स पहल की शुरुआत यहीं से की गई और सितंबर महीने में ही हमने देखा है सुब्रतो कप जो कि फुटबॉल से रिलेटेड है, सुब्रतो कप अंडर 17 टूर्नामेंट ये मणिपुर के टीजी इंग्लिश कॉलेज ने ही जीता है। अब यहाँ पर विलेज का डिस्कशन आया है यानी कि गांव का, ऑप्शन से आप बेहतर तरीके से रिलेट कर पाएंगे। महाराष्ट्र के सतारा जिले में एक गांव है जिसका नाम है मन्याची वाड़ी गांव। कुछ याद आया? हाल फिलहाल हमने पढ़ा है कि ये जो मन्याची वाड़ी है ये महाराष्ट्र का पहला सोलर विलेज बना है। सौर गांव यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, सौर विलेज ये बना है। वैसे यदि मैं बात करूं कि भारत का पहला सोलर विलेज कौन सा है तो आंसर आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश के बैतूल जिले का बाचा गांव। ठीक है, लेकिन यदि पूछा जाए आपसे कि 24/7 सोलर एनर्जी से संचालित पहला गांव, तब ये होगा आपका गुजरात का मोंडेरा का मेहसाणा गांव। ठीक है, मेहसाणा विलेज। नेक्स्ट चलते हैं, सवाल नंबर दूसरा है, हाल ही में एडीबी ने फाइनेंशियल ईयर 2024 के लिए भारत की ग्रोथ रेट यानी कि वृद्धि दर जो है कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो अकॉर्डिंग टू एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, भारत की ग्रोथ रेट ये 7.0% रहेगी। मैं आपको बता दूं कुछ समय पहले आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक ने भी यही फोरकास्ट किया था, जबकि जो यूनाइटेड नेशंस है इसके अकॉर्डिंग भारत की जीडीपी 6.9% रहेगी। बात की जाए यदि एशियन डेवलपमेंट बैंक की, इसका फॉर्मेशन ईयर 1966 मनीला फिलीपींस में हेडक्वार्टर और मात्सुगु अस्कावा इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। ये वही ब्रह्मोस मिसाइल आप रिलेट कर सकते हैं। देखिए ये वही फिलीपींस है जिसे भारत ने पहली बार ब्रह्मोस मिसाइल की डिलीवरी ये सौंपी है। और मनीला में अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान का हेडक्वार्टर है। भारत में यदि पूछा जाए राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान तो ये आप पढ़ते हैं कटक ओडिशा में। नेक्स्ट चलते हैं, हाल ही में विश्व रेबीज दिवस ये कब मनाया गया? तो ये सितंबर महीने की 28 तारीख को मनाया जाता है। 28 सितंबर को वर्ल्ड रेबीज डे सेलिब्रेट किया गया। रेबीज के रोकथाम के बारे में जागरूकता बढ़ाने और रेबीज को हराने में प्रगति को उजागर करने के लिए दिवस मनाया जाता है। 28 सितंबर लुइस पॉस्चर की पुण्यतिथि भी है। इस मौके पर मतलब कि इनकी पुण्यतिथि के उपलक्ष्य में भी मनाया जाता है, क्योंकि रेबीज का जो पहला टीका था इन्हीं के द्वारा विकसित किया गया था, फ्रांसीसी रसायनज्ञ और सूक्ष्म जीव विज्ञानी लुई पॉस्चर। इस बार 18वें क्रम का विश्व रेबीज दिवस मनाया गया, जिसकी थीम थी रेबीज सीमाओं को तोड़ना। मैं आपको ये भी बता दूं, भारत का पहला जो रेबीज मुक्त राज्य है, हालांकि कई बार मैंने बताया है, ये हो जाएगा गोवा। अब सितंबर महीने के अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हमने देखे हैं, वर्ल्ड कोकोनट डे 2 सितंबर है, 5 सितंबर को international charity day Mother Teresa के सम्मान में, सर्वपल्ली राधाकृष्णन के सम्मान में राष्ट्रीय शिक्षक दिवस, अंतरराष्ट्रीय साक्षरता यानी कि लिटरेसी डे है 8 सितंबर, सुसाइड प्रिवेंशन डे है 10 सितंबर, राष्ट्रीय हिंदी दिवस 14 सितंबर, अंतरराष्ट्रीय हिंदी दिवस आएगा 10 जनवरी, 15 सितंबर को आपका लोकतंत्र दिवस और इंजीनियर दिवस है, 16 सितंबर world ozone day, bamboo day 18 सितंबर, 21 सितंबर को पीस डे और अल्जाइमर डे।
बाईस सितंबर को वर्ल्ड राइनो डे, तेईस सितंबर को है अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस, फार्मासिस्ट डे है आपका पच्चीस सितंबर, सत्ताईस सितंबर है विश्व पर्यटन दिवस। यदि भारत में राष्ट्रीय पर्यटन दिवस पूछा जाता तब आंसर होता पच्चीस जनवरी। और अट्ठाईस सितंबर को अब हम पढ़ रहे हैं वर्ल्ड रेबीज डे। हालांकि अब उनतीस सितंबर का भी एक डे मैंने मेंशन किया है क्वेश्चन नंबर टेन में, वो भी आप देख लेंगे। अगला सवाल है, जापान के अगले प्रधानमंत्री ये कौन बनने जा रहे हैं? तो अभी हाल ही में जो शिगेरू इशिबा है, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं, ये बनेंगे जापान के अगले प्रधानमंत्री, जो कि फूमियो किशिदा को रिप्लेस करेंगे। ये 38 ईयर से अधिक समय से राजनीति में एक्टिव हैं, जिसके दौरान इन्होंने जापान की लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी में इतिहास रचा और ग्रामीण नवीकरणीय और राष्ट्रीय सुरक्षा मुद्दों पर अपने काम के लिए इन्हें पहचान मिली है। जापान की यदि बात की जाए, इसकी कैपिटल टोक्यो है, जो कि होन्शू द्वीप पर है। करेंसी येन है। जापान के साथ अभी हाल ही में भारत ने ग्रीन अमोनिया एक्सपर्ट अग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए हैं। यहाँ जो सादो सोने की खदान है, जिसे अभी हाल ही में विरासत स्थल के रूप में रजिस्टर करने का फैसला ये यूनेस्को ने किया है। चंद्रमा पर पहुंचने वाला पांचवा देश ये जनवरी के महीने में बना था। साउथ कोरिया, अमेरिका और जापान, ये जो तीन कंट्री हैं, इन्होंने जून के महीने में अपना पहला त्रिपक्षीय बहुक्षेत्रीय अभ्यास, जिसका नाम है फ्रीडम एज, ये आयोजित किया था। दुनिया का पहला सिक्स जी डिवाइस इसी ने लॉन्च किया और जापान के ही सहयोग से भारत में पहली बुलेट ट्रेन चलने जा रही है अहमदाबाद से मुंबई के बीच में। ऑप्शन से यदि आप रिलेट करेंगे तो जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री बने हैं जफर हसन। श्रीलंका जो कि भारत का पड़ोसी है, इसके नई प्रधानमंत्री हरिनी अमरसूर्या बनी है और नेपाल के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली बने हैं। क्योंकि क्वेश्चन प्रधानमंत्री का था, इसलिए मैंने ऑप्शन भी ऐसे सेट किए जो कि हाल फिलहाल में प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसी देश में की गई है। अगला सवाल है, विश्व प्रतिभा रैंकिंग 2024 में भारत किस स्थान पर है? वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग की बात की जा रही है तो भारत को इस बार रखा गया है 58 प्लेस पर। हालांकि जो पिछले साल की रैंकिंग थी इसमें भारत को 56 प्लेस पर रखा गया था। आईएमडी के द्वारा जारी ये रिपोर्ट है जिसमें कि टॉप थ्री कंट्रीज हैं स्विट्जरलैंड, सिंगापुर और लग्जमबर्ग। भारत 40.47 स्कोर के साथ ग्लोबली 58 प्लेस पर रहा है। ऑप्शन के बारे में यदि मैं बात करूं तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत है 82 नंबर पर, करप्शन इंडेक्स यानी कि भ्रष्टाचार सूचकांक में भारत है 93rd place पर, जबकि अभी दो दिन पहले की क्लास में हमने देखा है नवाचार सूचकांक यानी कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत को रखा गया 39 प्लेस पर। अब आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो कि मैं एक लाइन में बता करके निकल जाऊंगी। 2024 की सभी इंपॉर्टेंट रैंकिंग मैंने मेंशन कर दी है। खुशहाली सूचकांक में इंडिया इस बार भी 126 में है, पिछले साल भी 126 में था। लास्ट टाइम भी फिनलैंड टॉप पर था, इस साल भी फिनलैंड टॉप पर है। ग्लोबल पीस इंडेक्स में लास्ट ईयर भी आइसलैंड टॉप पर था, भारत 116 में इस बार। जेंडर गैप रिपोर्ट में पिछले साल भी आइसलैंड टॉप पर था, इंडिया इस बार 129 में है। मतलब कि देखिए रैंकिंग चेंज नहीं हुई है, तीनों रिपोर्ट में पिछले साल भी सेम कंट्री टॉप पर थी।
करप्शन इंडेक्स में इंडिया 93rd पर है। सोमालिया ऐसा देश है जहां सबसे ज्यादा करप्शन होता है, सबसे कम पूछा जाए तो डेनमार्क है। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में सिंगापुर टॉप पर, इंडिया 38 में है। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया 159 में है, टॉप पर नॉर्वे है। और दो दिन पहले जैसे कि मैंने आपको बताया ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में टॉप पर स्विट्जरलैंड, इंडिया को 39 प्लेस पर रखा गया था। नेक्स्ट है, दलितों और आदिवासियों पर अत्याचार के मामले में कौन सा राज्य टॉप पर है? तो इसमें उत्तर प्रदेश रहा है टॉप पर, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अभी हाल ही में जो केंद्रीय सामाजिक न्याय अधिकारिता विभाग है इसने 2022 के ताजा आंकड़े अभी प्रकाशित किए हैं, जिसमें कि अनुसूचित जाति पर अत्याचार दर्ज करने के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर है। इसके बाद राजस्थान और मध्य प्रदेश आते हैं। रिपोर्ट के अनुसार अजा और जाजा, ये क्या है? अजा का मतलब है अनुसूचित जाति और जाजा का मतलब है जनजाति। इनके लिए जो कानून है इसके तहत कोर्ट से सजा के मामलों में गिरावट देखी गई है। 2022 के जो आंकड़े रिलीज किए गए थे, देखिए वर्ष 2022 में केवल 32.4% मामलों में सजा रिपोर्ट इस रुझान को चिंताजनक बताता है। मतलब कि केवल 32.4% फीसदी मामलों में सजा दी गई है, ये इस रिपोर्ट में कहा गया है। रिपोर्ट में क्या बताया गया है कि एससी पर अत्याचार से संबंधित 60.38% मामले ये दायर किए गए हैं, ये आरोप पत्र दायर किए गए हैं, जबकि 14.78% मामलों में झूठे दावों या फिर जो भी साक्ष्य होते हैं, जो भी डॉक्यूमेंट आप कह सकते हैं, इसके अभाव के कारण पुलिस ने अंतिम रिपोर्ट मतलब इसे समाप्त कर दिया, एफआर लगा दी इसमें कि इस केस को ही बंद कर दिया। उत्तर प्रदेश की यदि बात की जाए, राजधानी लखनऊ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल है। नेशनल पार्क में Dudhwa, Pilibhit, Amangarh, Ranipur wildlife sanctuary, Barasingha जिसे आप स्वैम्प डियर कहते हैं, यहाँ का राजकीय पशु है, पक्षी है सारस। लोकसभा सीटें 80, राज्यसभा सीटों की संख्या 31 है। हाल फिलहाल में उत्तर प्रदेश के कितने इंपॉर्टेंट फैक्ट हमने पढ़े, लेकिन सारा कुछ एक स्लाइड में मैंने लिख दिया। जो सबसे इंपॉर्टेंट हाल फिलहाल हमने देखा, चलिए वो देख लेते हैं। जैसे कि अभी हमने देखा यहाँ का राजकीय पक्षी सारस है, इसकी आबादी बढ़ी है, बढ़ करके 19,918 हुई है। अयोध्या जो है ये वाराणसी को पीछे छोड़ते हुए उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पर्यटन आकर्षण बना हुआ है। एशियन किंग वल्चर के संरक्षण के लिए प्रजनन केंद्र का उद्घाटन उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में किया गया है। अपर्णा यादव उत्तर प्रदेश महिला आयोग की उपाध्यक्ष नियुक्त की गई हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव बने Manoj Kumar Singh. Tata power solar system यहाँ घर घर सोलर पहल की शुरुआत की। उत्तर प्रदेश का पहला सोलर सिटी जो कि अयोध्या में बनने जा रहा है, पहला गौ अभ्यारण्य भी आप यहीं से रिलेट करें। और भी जो नीचे फैक्ट लिखे हैं ये थोड़े पुराने हैं, लेकिन मैंने आपको ऑलरेडी करंट अफेयर में पढ़ा रखे हैं। अब यहाँ पर बात की जा रही है किसी राज्य के टॉप किए जाने की। कुछ दिन पहले हमने देखा था कि सड़क दुर्घटना के सबसे अधिक मामले ये देखे गए हैं कहाँ पर? तमिलनाडु में। भारत की जीडीपी में सबसे अधिक कंट्रीब्यूशन देने वाला जो राज्य है ये बना है महाराष्ट्र। और सबसे अधिक ई व्हीकल चार्जिंग स्टेशन के साथ जो राज्य टॉप पर है पूरे भारत में ये कर्नाटका है। नेक्स्ट चलते हैं। हाल ही में कहाँ 20,942 फीट ऊंचा दलाई लामा के नाम पर एक चोटी का नाम रखा गया है? तो ये चोटी है अरुणाचल प्रदेश में, जिसका नाम दलाई लामा के नाम पर रखा गया है। स्यांग सांग ग्यात्सो चोटी रखा गया है, सांग यांग ग्यात्सो चोटी। थोड़ा आप लोगों के लिए डिफिकल्ट होगा, याद रख सकते हैं। हालांकि चीन ने इसे अवैध ऑपरेशन करार दिया और अरुणाचल प्रदेश को चीनी क्षेत्र बताया है। बताया जाए क्या ही फर्क पड़ता है। अरुणाचल प्रदेश भारत का सबसे पूर्वी राज्य, राजधानी ईटानगर, पेमा खांडू मुख्यमंत्री, राज्यपाल केटी परनायक है। यहाँ पर नेचुफू सुरंग का उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया। पहला ग्रीन फील्ड डोनी पोलो एयरपोर्ट का उद्घाटन यही किया गया। पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल यही मनाया जाता है, जबकि हॉर्नबिल पूछा जाए तब नागालैंड आंसर होता। सौ प्रतिशत घरेलू नल जल कनेक्शन प्रोवाइड कराने वाला पूर्वोत्तर भारत का पहला राज्य है और कई पन्योर जो चर्चे में था अरुणाचल प्रदेश का छब्बीसवां जिला बना है। अब देखिए गुजरात में यदि आप रिलेट करेंगे ना तो एक स्टेडियम है जिसका नाम पहले आप मोटेरा स्टेडियम पढ़ते थे, इस स्टेडियम का नाम नरेंद्र मोदी स्टेडियम किया गया है। उत्तर प्रदेश से यदि रिलेट करेंगे तो अयोध्या एयरपोर्ट का नाम बदल करके महर्षि वाल्मीकि एयरपोर्ट किया गया है। और महाराष्ट्र की यदि बात की जाए तो जो पुणे एयरपोर्ट है इसका नाम संत तुकाराम महाराज जी, संत तुकाराम महाराज एयरपोर्ट किए जाने का फैसला किया गया है। नेक्स्ट चलते हैं। हाल ही में किसका पहला संस्मरण जिसका नाम है Mother Mary comes to me ये लॉन्च किया जाएगा? तो प्रसिद्ध लेखिका है अरुंधति रॉय, इन्हीं का ये संस्मरण है जो कि अगले साल 2025 के सितंबर में लॉन्च होने जा रहा है। और अरुंधति रॉय की Mother Mary comes to me लिखने की यात्रा सितंबर 2022 में मैरी के निधन के बाद शुरू हुई, जिनसे इन्होंने 18 साल की उम्र में ही दूरी बना ली थी। अब ये लॉन्च हो जाएगी तब आप पढ़ सकते हैं क्या लिखा हुआ है इस किताब में। अरुंधति राय ये वही है जिन्होंने मतलब पहली बार बुकर प्राइज जीता था, पहली भारतीय जिन्होंने बुकर पुरस्कार अपने नाम किया था। किसके लिए? गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स के लिए। वैसे यदि मैं इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार की बात करूँ ना तो इस साल का जो इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार है ये जर्मन लेखिका जेनी एरपनबेक ने जीता है। इनकी एक रचना है कैरोज, इसके लिए।
ठीक है, सलमान रश्दी ये भी प्रसिद्ध लेखक है। और प्रभा वर्मा का नाम ये तो अब आप लोगों को रट चुका होगा। क्यों रट चुका होगा? क्योंकि प्रभा वर्मा जो है इन्होंने 2023 का सरस्वती सम्मान अपने नाम किया है। सरस्वती सम्मान जो कि के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है, प्रभा वर्मा को इनकी रचना रौद्र सात्विकम के लिए ये अवार्ड मिला है। पिछले साल का प्रेस्टीजियस जो जर्मन पीस प्राइज था, जर्मन शांति पुरस्कार, ये सलमान रश्दी ने जीता था। नेक्स्ट चलते हैं, किस राज्य में कवच 4.0 का ट्रायल किया गया? ये ट्रायल रिसेंटली किया गया राजस्थान में, जो कि एरिया वाइज भारत का सबसे बड़ा राज्य है। कवच के बारे में मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके माध्यम से दो ट्रेनों के बीच की टक्कर को रोका जा सकता है। राजस्थान के सवाई माधोपुर में, सवाई माधोपुर से कोटा के बीच 108, 108 किलोमीटर रेलवे ट्रैक पर कवच 4.0 का ट्रायल किया गया। ये ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम का सबसे उन्नत संस्करण है। कवच 4.0 की मदद से जो लोको पायलट है, यानी कि जो ट्रेन के ड्राइवर हैं, ये इंजन में बैठे-बैठे ही 7 किलोमीटर दूर के सिग्नल की जानकारी ले सकते हैं। कवच जरूरत के हिसाब से खुद ट्रेन की स्पीड को कम कर देगा। इस कवच टेक्नोलॉजी में हाई फ्रिक्वेंसी के रेडियो कम्युनिकेशन का इस्तेमाल किया गया है। वर्तमान में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव। यह ट्रायल हुआ है राजस्थान में, जिसकी राजधानी जयपुर है। जयपुर जिसे आप पिंक सिटी के नाम से जानते हैं, यूनेस्को हेरिटेज साइट में 2019 में शामिल की गई। मुख्यमंत्री यहाँ के भजनलाल शर्मा, राज्यपाल हरिभाऊ बागड़े हैं। नेशनल पार्क में रणथंभौर, केवलादेव, केवलादेव से कुछ याद आया? भरतपुर का केवलादेव नेशनल पार्क, जहां टील कार्बन पहल की शुरुआत पहली बार की गई। मुकुंदरा नेशनल हिल्स पार्क यही है। झील में पुष्कर पिछौला, जयसमंद, राजसमंद, फतेह सागर रिलेट कर सकते हैं। बांध में राणा सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध, गांधी सागर बांध, जवाहर सागर बांध। लोक नृत्य घूमर है। लास्ट का क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट डे का है, इसी के साथ आपके सितंबर महीने के सभी इंपॉर्टेंट डेज कवर हो जाएंगे। सवाल है, विश्व हृदय दिवस यानी कि वर्ल्ड हार्ट डे अभी हाल ही में कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है 29 सितंबर को। देखिए हार्ट डे है, मैंने हार्ट कह दिया, क्या ही कहें, सेम ही है, हार्ट कह लें हार्ट कह लें। विश्व हृदय दिवस 29 सितंबर को मनाया जाता है हृदय लोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए। 2024 से 26 तक की थीम जो है ना ये सेम है, कार्य के लिए हृदय का प्रयोग करें, यानी कि use your heart for work. हृदय संबंधी बीमारियां दुनिया भर में मृत्यु का प्रमुख कारण है। हृदय संबंधी बीमारियों के कारण हर साल लगभग 18.6 मिलियन मौतें हो जाती हैं। जानकर के आपको आश्चर्य होगा, आसपास आप सुनते भी होंगे कि हार्ट अटैक तो कॉमन हो गया है और यूथ इसका सबसे ज्यादा शिकार हो रहे हैं। डिप्रेशन कह लें या ओवर थिंकिंग कह लें, जितनी दुनिया भर की बीमारियां, हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं सौ सौ साल की उम्र कंप्लीट करते थे, लेकिन अब तो 25 साल 30 साल तक की यूथ है, हार्ट अटैक, ब्रेन स्ट्रोक, दुनिया भर की बीमारियां हो रही हैं। ठीक है, सितंबर महीने के ऑलरेडी इंपॉर्टेंट डेज हमने पढ़ लिए हैं। आईफा अवार्ड 2024 जो कि अबू धाबी में आयोजित किए गए थे, मैंने पढ़ाया था करंट अफेयर में। इसमें देखिए सारी कैटेगरीज मैंने मेंशन करी कि किसे कौन सा अवार्ड मिला है। मैंने जब भी आपको बताया कि फिल्म अवार्ड का डिस्कशन आता है तो चार पांच कैटेगरी इंपॉर्टेंट होती है, जहां से मैं इंपॉर्टेंट इस इमेज को आप देख लीजिए। बेस्ट एक्टर का अवार्ड शाहरुख खान को इनकी फिल्म जवान के लिए मिला है। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड ये मिला है रानी मुखर्जी को। बेस्ट फिल्म एनिमल को चुना गया है और इसमें best director Vidhu Vinod Chopra twelfth film के लिए चुने गए हैं। बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर ये अनिल कपूर रहे हैं। हालांकि बाकी कैटेगरीज भी मैंने मेंशन करी है, नेगेटिव रोल में, सर्वश्रेष्ठ कहानी, ये सभी बाकी चीजें आप देख लेंगे। ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये तो नहीं कहूंगी। मैंने कल आपसे पूछा था किस देश ने शक्तिशाली शाहिद 136 बी ड्रोन का अनावरण किया, जिसका आंसर था ईरान। आज का सवाल आप लोगों के लिए है, दक्षिण पूर्व एशिया के किस देश में समलैंगिक विवाह को कानूनी दर्जा मिला है? इसका आंसर जो भी है कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा। फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.